Good morning 12th class. हम पढ़ रहे थे chapter 7 evolution, जिसमें हमने लास्ट पढ़ा था हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल। अगर आप लोगों ने हार्डी वेनबर्ग प्रिंसिपल पढ़ लिया है तो आपको ये पता चल गया कि ये क्या है, इसमें कौन से थ्री टाइप्स के कर्व्स जो हमारे बनते हैं और ये हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है ब्रीफ अकाउंट ऑफ इवोल्यूशन, यानी कि हमें बेसिकली ब्रीफली पढ़ेंगे कि भी इवोल्यूशन किस तरीके से हुआ। अगर इसमें देखिए तो हमें पता है कि 2000 मिलियन ईयर्स पहले क्या था, year ago the first cellular forms life जो अपीयर्ड हुई थी अर्थ पे, यानी कि पहली सेल वाली लाइफ बनी थी। Mechanism of how non cellular aggregate of giant macromolecules could evolve into cell with membranous envelope is not known. But ये मैकेनिज्म नहीं पता कि भाई नॉन सेलुलर जो किस तरीके से एग्रीगेट हुए, किस तरीके से उन्होंने मैक्रोमोलिक्यूल्स को फोल्ड बनाया और किस तरीके से मेम्ब्रेन बनी। सम और जिसमें से कुछ सेल्स में क्या थी, ये एबिलिटी थी कि वे ऑक्सीजन को क्या करते थे, रिलीज करते थे। नेक्स्ट क्या है कि the reaction the reaction could have been similar to the light reaction in photosynthesis where water is split with the help of solar energy captured and channelized by appropriate light harvesting pigment. यानी कि अगर हम ये कहें कि ये ये कहता है कि इवोल्यूशन का जो मैकेनिज्म है वो उसी तरीके से जैसे हम फोटोसिंथेसिस का होता है प्लांट में लाइट की रिएक्शन जो होती है कि वाटर उसमें क्या होता है स्प्लिट हो जाता है एनर्जी की फॉर्म, एनर्जी लाइट की फॉर्म में, और एनर्जी जो है वो कैप्चर हो जाती है और चैनलाइज हो जाती है लाइट हार्वेस्टिंग पिगमेंट्स के थ्रू। तो इसी तरीके से उसने क्या कहा है कि स्लोली स्लोली जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म थे उन्होंने क्या किया, अपने आप को एग्रीगेट करना शुरू किया और मल्टी सेलुलर लाइफ की फॉर्म कर ली। जब 500 ईयर्स माया आया तो जो इनवर्टिब्रेट जो फॉर्म्ड हो गए थे और वे एक्टिवेट होना शुरू हो गए थे। उसके बाद जो लेस फिश थी प्रोबेबली वो 350 माया थी तब इवोल्व हुई थी। फिर वीड्स और फ्यू प्लांट्स अराउंड 320 क्या वो डेवलप होने शुरू हो गए थे। उसके अलावा हमने पढ़ा कि फर्स्ट ऑर्गन जो इवो इवेडेड हुए थे लैंड पर वो क्या थे, प्लांट थे। They were wide spread on the, सबसे भी कहते सारी तरफ जगह फैले हुए थे जब एनिमल हुए उससे पहले। यानी कि उसने क्या कहा है कि जब ऑर्गेनिज्म बने तो सबसे पहले क्या बने, प्लांट बने। एनिमल्स जो थे वो प्लांट के बाद आए थे। Fish with stout and strong fins could move on land and go back to water. और फिर उन्हें ये क्या कहता है कि जो फिश थी ना उसकी जो फिन्स थे ना इतने स्ट्रॉन्ग थे कि वो क्या कहते हैं लैंड पे भी रह सकती थी और पानी में भी रह सकती थी। फिर अबाउट थ्री फिफ्टी माया के पास ये क्या कहा है, in nineteen thirty eight a fish caught in South Africa happen to be a coelacanth which has thought to be extinct. इन्होंने क्या कहा है कि 1930 में एक फ़िश मिली थी साउथ अफ्रीका में सीलकांथ, और उसने क्या है, जो कि क्या सोचते हैं कि अब जो जो थे एक्सटिंक्ट हो चुकी है। These animals called lobe fins evolved in into the first amphibians that lived on both. ये इन्होंने क्या कहा है कि ये जो एनिमल्स थे इनकी क्या थी, लोब फिन्स थे जो इवॉल्व हो गए थे, जिस वजह से इनको क्या कहा, एम्फीबियंस का, और ये बोथ का लैंड और वाटर दोनों पर रह सकते थे। There are no स्पेसी, अब पर कोई स्पेसिमेन नहीं है हमारे पास इस बात को प्रूफ करने के लिए। However these were the ancestor, but ये कहा जाता है कि ये क्या थे, जो मॉडर्न जो आजकल के फ्रोग है, सैलामेंडर्स है, जो हमारे एम्फीबियंस है, उनके क्या एंसेस्टर्स थे, यानी कि उनके पूर्वज थे। एम्फीबियंस जो कहते हैं कि किससे बने, रेप्टाइल से बने, कि यानी कि वो पहले रेप्टाइल्स थे, फिर उन्होंने क्या कर लिया, अपने आप को इस तरीके से डेवलप कर लिया कि वो लैंड पे भी रह सकते थे और पानी में भी रह सकते हैं। They lack thick shelled eggs which do not dry up in sun unlike those of amphibians. उन्होंने क्या कहा कि भाई वे जो ले करते थे थिक सेल्ड एग को, वे ना ड्राई भी नहीं होते थे सन की प्रेजेंट में एम्फीबियंस की तरह। Again we only see their modern day descendant. अब हम देखें तो आजकल हम मॉडर्न में क्या देखते हैं, टर्टल्स देखते हैं, टोटोइस देखते हैं, क्रोकोडाइल्स देखते हैं। In the next 200 millions और so reptiles of different shape and size are dominated. फिर क्या क्या आगे हमें बहुत सारे रेप्टाइल्स मिले हैं डिफरेंट शेप्स के एंड साइज के, जायंट फर्न्स मिले, टेरिडोफाइट्स प्रेजेंट है। उसके बाद फिर कोल डिपॉजिट स्लोली स्लोली धीरे धीरे क्या they are fall to form coal deposit हुई। सम ऑफ these reptiles के कुछ रेप्टाइल्स थे वो क्या चले गए, वाटर में चले गए हमेशा के लिए, तो इवोल्व के वो क्या फिश बन गए। कुछ रेप्टाइल्स थे वो क्या कर गए, इचिटोसोरस टाइप्स के, वे कुछ लैंड पे रहने लगे। The land reptiles were of course of dino, जो लैंड रेप्टाइल्स उनको क्या बोला, डायनासोर्स बोला। जो सबसे उनमें सबसे बिगेस्ट, जो सबसे बिगेस्ट कौन सा था इनमें डायनासोर्स में, टायरानोसोरस रेक्स था, जो अबाउट कितने 20 फीट उसकी हाइट थी और ह्यूज फीजर, उसके जो टीथ थे बहुत डरावने लगते थे, फियरसम डैगर लाइक टीथ थे। फिर उसने कहा 65 माया का टाइम पर क्या हुआ, डायनासोर धीरे धीरे डिसअपियर हो गए, सडनली एकदम अर्थ से क्या हो गए, निकल गए। इसका क्या सही रीजन है वो आज तक नहीं पता कि कुछ कहते हैं कि क्लाइमेट चेंज हो गया था जिसने उनको मार दिया, कुछ कहते हैं कि भाई कोई उल्का पिंड था वो आके टकरा गया अर्थ से जिसकी वजह से डायनासोर्स मर गए, पर इसका हमें कोई रीज़न नहीं पता कि डायनासोर्स ख़त्म क्यों हो गए। फिर, फिर क्या हुआ, सम से सम ऑफ देम इवोल्व, कुछ कहते हैं कि कुछ ने उसमें बर्ड्स में बदल गए, पर हमें रियली जो ट्रूथ है उसके बारे में हमें नहीं पता। Small small reptiles of that era still exist today, but ये कहते हैं कि कुछ टाइम पे जो उस टाइम पे जो स्मॉल रेप्टाइल्स थे वे आज भी प्रेजेंट हैं। जो first mammals were like shrew, वर शुरू थे। दियर फोसिल जो थे हम देखते हैं स्मॉल साइज़ थे। मैमल्स जो थे वीवी पैरस है, प्रोटेक्ट करते हैं their unborn young inside the mother's body, क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। मैमल्स जो होते हैं वो इंटेलिजेंट होते हैं, सेंसिंग होती है उनकी, वो अवॉइड करते हैं डेंजर एटलीस्ट। और जो reptiles came down, mammals took over this earth. When reptiles came down, उसके बाद मैमल्स आए। देयर वन साउथ अमेरिका जो मैप जो मैमल्स रिजेंबल थे वो थे हॉर्स है, हिप्पो हिप्पोपोटामस है, बियर है, रैबिट है, एटसेट्रा। उसके बाद ड्यू टू कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट क्या हुआ, साउथ अमेरिका ने ज्वाइन यानी कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट का मतलब जो जो उनकी प्लेट होती है वो धीरे धीरे क्या हो गई, चेंज हो गई, तो जिसकी वजह से साउथ अमेरिका नॉर्थ अमेरिका से जुड़ गया। तो these animals और इसके बाद ये एनिमल्स जो थे वो नॉर्थ अमेरिका में भी फैल गए और ये फोना भी फैल गई, ठीक है। Due to some continental drift pouched mammals of, इसी वजह से कुछ चेंजेस की वजह से ही क्या हुआ, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट हो गई, जिसकी वजह से जो मैमल्स थे ऑस्ट्रेलिया के वो सारे सर्वाइव हो गए, उन सबके पास क्या गई, पाउच हो गई। Because of lack of competition from any other mammals, यानी कि उनका जो दूसरे मैमल्स हैं उनके साथ क्या ना हो सके, कॉम्पिटिशन ना हो सके। लास्ट क्या है, last we forget some mammals like live whole in. अब हमें पता है कि कुछ मैमल्स हैं वो वाटर में भी रहते हैं, एग्जाम्पल लाइक व्हेल्स हो गई, डॉल्फिन्स हो गई, सीज सील्स हो गई, सी काउज आ, आ गई, सब कुछ एग्जाम्पल है। Evolution of horse, elephant, dogs etcetera, special story है इवोल्यूशन की। उसके अलावा हम क्या देखते हैं कि हायर क्लासेस में हम पढ़ेंगे कि भाई किस तरीके से मोस्ट सक्सेसफुल स्टोरी क्या है जो मैन की with language skill and self consciousness है। अगर हम रफ स्केच देखें इवोल्यूशन का तो हम क्या देखते हैं, जियोग्राफिकल स्केल पे ये इंडिकेटर है। अगर फिगर देखिए आप, देखिए ये फर्स्ट जो हमारी फिगर दी हुई है इसमें देखा क्या देखो थ्री थ्री वो जोन जोन बताए, पैलेजोइक, मीजोजोइक और सिनोजोइक, ठीक है। उसमें फिर बताया Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous और टर्सरी, यानी कि जो अब और फिर क्वाटरनरी जो हम में अब इसमें क्वाटरनरी वाले में। तो फर्स्ट कहते हैं जूरोस्पेरस थे, फिर प्रोगमेटा ऐसी तरह पेरिनियन, फिर जुरासिक में आया तो सारे फर्न्स, कोरीफेर, साइकट्स ये सब आए, क्रेटियस, गिंको, नाइटर, डाइकोटोलिडन्स की फॉर्मेशन हो गई, ब्रायोफाइट, अब क्या एंजियोस्पर्म्स है, सारे फ्लावरिंग प्लांट्स है और मोनोकोटिलिडन्स है, ठीक है। ये तो हमारा हो गया प्लांट का इवोल्यूशन, ठीक है। अगर नेक्स्ट अगर हम इसका देखें वर्टिब्रेट्स का जियोग्राफिकल एरिया में, तो देखिए Carboniferous, Permian, Triassic, Jurassic, Jurassic world में क्या आए थे सारे डायनासोर्स आ गए, क्रेस्टेशियस, टर्सरी, क्वाटरनरी और जो अब जो चल रहा है हमारा क्वाटरनरी में सारे जो हमारे turtles, lizard, snakes, tortoise, crocodile, birds और मैमल्स सभी इसमें इंक्लूड है। अर्ली रेप्टाइल्स कुछ इस तरीके से दिखते थे, कार्बोनिफेरस थे सारे, फिर सिम्पनाइड, ये सारे हमारे, ये क्या है सारे एंसेस्टर है, ये जो आपको दिखा रखा है ये जो लाइन है यानी कि ये हमारा क्या है पूर्वज है। फिर इसी से ही आगे किस में बन गए, पैलिसोसोरस में हो गए जो एक्सटिंक्ट हो गए, फिर ये किस में बने थर्मोकोडन, ये भी एक्सटिंक्ट हो गए, फिर एक जो आगे इसी से एक सेरोसाइड से जो आगे जाके टर्टल में फॉर्मेशन हो गई। फिर आगे ये देखिए टोटाटोरस बन गए। इसी थर्मोथिकोडेंट से क्या बने थे? क्रोकोडाइल बने थे और इसी से डायनासोर्स बने, बर्ड्स बन गई। तो इस तरीके से ये क्या इनका एंसेस्टर ट्री हमें दिखाया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्या है? Origin and evolution of man, यानी कि मैन का ओरिजिन क्या हुआ। अब हमें पता है कि मैन क्या कहते हैं, बेसिकली क्या कहते हैं कि ह्यूमन जो है मंकी से बने हैं। तो अब अब हम इसी के बारे में पढ़ते हैं। देखो क्या लिखा है, about fifteen Maya primates called Dryopithecus and Ramapithecus were existing, यानी कि ये कहा है कि फिफ्टीन माया के टाइम पर जो प्राइमेट थे उनको हमने दो नाम दिए, ड्रायोपाइथिकस और रैमापाइथिकस। ये प्रेजेंट थे उस टाइम पे। They were hairy and walked like, ये क्या थे, इनके बहुत लंबे लंबे हेयर थे और जैसे गोरिल्ला और चिंपैंजी चलते ना उनकी तरह चलते थे। फिर क्या कहा है, Ramapithecus was more man like while Dryopithecus was more ape like, यानी कि जो उन्होंने क्या कहा है, जो रामापिथिकस थे वो तो ज़्यादा ह्यूमन जैसे लगते थे और जो ड्रायोपिथिकस थे वो किसकी तरह लगते थे, एप की जैसे लगते थे। फ्यू फॉसिल्स जो थे उनके मैन के like bones have been discovered in Ethiopia and Tanzania, जो तंजानिया इथोपिया में कुछ ऐसे फॉसिल्स मिले हैं। These revealed hominid features leading to leading to the belief that about three to four Maya man like primates walked in Eastern Africa. उन्होंने क्या कहा, ये हमें ये बताते हैं कि थ्री फोर माया के टाइम पे जो मैन लाइक प्राइमेट थे वे कहाँ चले गए, ईस्टर्न अफ्रीका में चले गए। वे क्या थे, ज़्यादा लंबे नहीं थे, उनकी हाइट लगभग फोर फीट थी और वे वॉक्ड अपराइट, वो चलते थे। उसके बाद क्या कहा, टू माया ओस्ट्रे, फिर ऑस्ट्रेलोपिथिसाइन प्रोबेबली लिव्ड इन, उसके बाद ये थे, ये ईस्ट अफ्रीका में रहने लगे ग्रासलैंड में। फिर एविडेंसेस मिले कि वे क्या करते थे, हॉन्टेड क्या करते थे, शिकार करते थे, किसके थ्रू, पत्थरों के थ्रू, और एसेंशियल, और ये बेसिकली क्या खाते थे, फ्रूट खाते थे। Some of the bones among the bones discovered, कुछ की बोन्स थी वो अलग अलग सी मिली है। हम्म this creature was called the first human like, in इस क्रिएचर को क्या बोला कि पहले ह्यूमन जैसे, ह्यूमन लाइक बीइंग थे, जिनको होमिनिड नाम दिया और वो कॉल्ड होमो हैबिलस बोलते थे उनको। यानी कि जो अगर आपका क्वेश्चन आता है कि होमो हैबिलस कौन थे, तो होमो हैबिलस कौन थे, जो फर्स्ट ह्यूमन लाइक बीइंग थे, यानी कि पहले ह्यूमन जैसे रिजेंबल होते थे, बीइंग the hominid थे, उनको क्या नाम बोला था हमने, होमो हैबिलस बोला था। The brain capacity, उनकी ब्रेन कैपेसिटी की थी six fifty to eight hundred C C C, और वे क्या थे, they probably did not eat, way meet नहीं खाते थे। फॉसिल डिस्कवर्ड हुए जावा में एटीन नाइनटी में रिवील्ड की थी। फिर उन्होंने क्या बताया, नेक्स्ट स्टेज आई जिसको बोला होमो इरेक्टस अबाउट 1.5 माया में। होमो इरेक्टस बेसिकली उनका ब्रेन जो था वो बहुत लार्ज था, 900 सीसी का, यानी कि उनका जो ब्रेन का आईक्यू था वो बड़ा हो गया था। पहले ब्रेन का हेड जो छोटा था, फिर धीरे धीरे उनका ब्रेन का साइज क्या होता गया, बढ़ता गया।
फिर होमो इरेक्टस जो थे वे मीट खाते थे। फिर क्या आ गया नीदरलैंड में क्या हुआ, मैन थे उनको मिले जिनका ब्रेन साइज़ फिर फोर्टीन हंड्रेड सीसी था। फिर कहाँ रहते थे, नियर ईस्ट और सेंट्रल एशिया में रहते थे, between one lakh to forty thousand years back, ठीक है। उसके बाद दे यूज़ हाइड, वे क्या करते थे, प्रोटेक्ट करने के लिए छुप जाते थे, अपनी बॉडी को कहीं पर भी छुपा लेते थे और बरीड देयर डेड, और अपने जो मरे हुए लोग थे उनको क्या करते थे, जलाते थे। फिर होमोसेपियंस, होमोसेपियंस आए फिर अफ्रीका में, move across continent and develop into, फिर क्या हर जगह पूरे अर्थ पर जगह जगह फैल गए और उन्होंने अपने आप को रेसिस के लिए तैयार करना शुरू कर दिया। जब ice age I seventy five thousand to ten thousand years ago, जो मॉडर्न होमोसेपियंस थे वो रह गए। Pre historic cave are developed about, जो जो आज की आर्ट है वो पहले ही एटीन हंड्रेड ईयर्स अगो पहले बन गई थी। वन सच केव पेंटिंग, जैसे केव पेंटिंग्स है, pre historic humans can be seen in Bhimbetka rock shelter in Raisen district of MP. MP में हमें ये देखने को मिलता है वहाँ पे कि जो पेंटिंग है ना, केव्स पे पेंटिंग की हुई है, कि ये ये बताता कि भाई बहुत साल पहले भी लोग जो थे, हज़ारों साल पहले भी लोग रहते थे और वो पेंटिंग्स करते थे। एग्रीकल्चर आया, फिर ये क्या कहते हैं, एग्रीकल्चर दस हज़ार साल पहले आया, जिसने फिर ह्यूमन को की सेटलमेंट करवानी शुरू कर दी, क्योंकि अब क्या था, ह्यूमन अपने आप अपना एग्रीकल्चर के अपनी खेती बाड़ी करके अपना खाना उगा सकते थे, तो वो एक जगह क्या है आराम से रह सकते थे, उनको अपने खाने के लिए इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं पड़ी। Rest of what happen is a part of human history of growth and decline of civil. जो रेस्ट जो है क्या हुआ, ये बेसिकली क्या है, ह्यूमन हिस्ट्री का पार्ट है, भाई ह्यूमन हिस्ट्री किस तरीके से बनी और उसकी सिविलाइजेशन कैसे कैसे डिक्लाइन हो रही है। अब ये देखिए आपको जो डायग्राम देखिए, इसमें देखो दिखाया गया है स्केल्स, स्कल्स जो दिखाया है, ह्यूमन का ब्रेन का साइज दिखाया है, फिर एप दिखाया हुआ है, बेबी चिंपैंजी का दिखाया और चिंपैंजी, अडल्ट चिंपैंजी का ब्रेन का साइज दिखाया है। Skull of baby chimpanzee more जो है लाइक अडल्ट ह्यूमन की तरह दिखती है, और की इसकी अडल्ट चिंपैंजी के थ्रू किसके थ्रू दिखती है, अडल्ट ह्यूमन की तरह। देखिए साइज कैसा लगता है इसका, जैसे ह्यूमन का साइज है, जबकि इसका जो अडल्ट एप का साइज है ये क्या बिल्कुल भी मैच नहीं करता बेबी एप के साथ। तो ये हमारा ये था कि ह्यूमन हिस्ट्री। इसमें आप देखिए हमने बेसिकली क्या पढ़ा कि भाई किस तरीके से लाइफ इवोल्यूट हुई, यानी कि ब्रीफ अकाउंट मिला इवोल्यूशन का, किस तरीके से नॉन सेलुलर से सेलुलर की फॉर्मेशन हुई, फिर सिंगल सेल्ड बने, फिर किस तरीके से फिशेज आई, रेप्टाइल्स आई, डायनासोर्स आए, मैमल्स आए, ठीक है, मार्सुपियल्स आए। उसके बाद फिर ओरिजिन कैसे हो, इवोल्यूशन कैसे हुआ मैन का, उसमें बेसिकली टू टू टाइप्स के होमो बताए, होमो फर्स्ट थे होमो हैबिलस और सेकंड थे होमो इरेक्टस, फिर आए होमो सैपियंस, ठीक है। ये हमारा बेसिक था, इसको आप पढ़िए, अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। और ये आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ इवोल्यूशन।